धारवी में हिंदुस्तान का भविष्य है अगर यहां successful अगर यहां success होगी तो हिंदुस्तान में success होगा अगर यहां failure होगा तो हिंदुस्तान fail करेगा सीधी सी बात धारवी एक चिन है सिम्बल है हिंदुस्तान के इन्वेशन का सिम्बल है हिंदुस्तान के ग्यान का सिम्बल है हाँ नरेंद्र मोधी जी इसकी इज़त नहीं करते है इस पर भरोसा नहीं करते है मगर यही धारवी है जो हिंदुस्तान को बना सकता है यही धारावी है जो चाइना का मुकाबला कर सकता है और कोई नहीं कर सकता है और धारावी सिरफ मुंबई में नहीं है धारावी हर हिंदुस्तान के प्रदेश में है हर शहर में है गरीबों की जो शक्ति है गरीबों का जो ग्यान है वो धारावी है, और जो इस धारावी की इज़त नहीं करता है, वो इस हिंदुस्तान को समझ नहीं सकता है, आपके सब बिजनस बंद है, लेदर का बिजनस ठप, वेफर्स का बिजनस ठप, रिसाइक्लिंग ठप, सब बंद पड़े हुए है, बीजेपी के लोग, नरेंद्र मोधी, फढण नविस जी, एकॉनमी की बात ही नहीं करते, मून मिशन की बात करेंगे, हाँ हमने चांद, चांद पर रॉकेट भेजा, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, कॉंग्रेस पार्टी ने इस रो बनाया, मगर रॉकेट से, धारावी की जनता का पेट नहीं भरने वाला, मोधी जी, नहीं होगा, उल्टी सीदी बात करने से, धारावी की जनता का पेट नहीं भरने वाला, आप धारावी की जनता को बताओ, फण नविस जी, मोधी जी, बीजेपी के नेता, शिफसेना के नेता, आप बताओ आपने धारावी की अर्थववस्ता के लिए धारावी के बिजनस के लिए छोटे बिजनस वालों के लिए दुकान दारों के लिए क्या किया ये आप बताओ वोट चाहते हो तो ये बताओ जनता को आप बताओ हिंदुस्तान में 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी आज है क्यूं है समझाओ मारूती ने फैक्टरी बंद की टाटा ने फैक्टरी बंद की पूरे देश में किसी भी प्रदेश में देखो गुजरात में देखो डायमट का बिजनस कपड़े का बिजनस खतम हो गया चन्नाई में देखो मैनुफैक्टरिंग घतम हो गई जहां भी देखो पूटे बिजनस, मिडल साइस बिजनस, बड़े बिजनस सब नश्ट हो रहे हैं मगर प्रधान मंतरी इसके बारे में कुछ नहीं बोलेगा फटनविज जी इसके बारे में कुछ नहीं बोलेंगे मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ यहां पे आपके यूनिट बंद हो रहे हैं नरेंद्र मोदी जी ने पांच लाख पचास हजार करोड रुपया पंदरा लोगों का कर्जा माद किया है पांच लाख पचास हजार करोड रुपया यहां कितने लोगों का कर्जा माद किया नरेंद्र मोदी ने दारावी में कितने दुकानदारों का छोटे बिजनस वालों का मिडल साइज बिजनस वालों का कर्जा माद किया है प्रधान मंत्री में मुझे बताओ कोई है यहां पर एक व्यक्ति है जो कह सकता है हाँ नए अगर आप अरब पती हो अंबानी अदानी जो भी आपको चाहिए ले सकते हो पब्लिक सेक्टर का कोई भी यूनिट चाहिए उठा के ले जाओ पंबाई की ट्रेन चाहिए ट्रेन ले लो अब यह आपको देखने को मिलेगा मगर अगर आप गरीब हो चाहिए治 लेक जोते बिजनस वाले हो अभी जोते हूँ चाहिए आपको एक रुपिया नहीं रुप्या नहीं मिल invers के देश को चलाते आप हो खून पसीना आपका और मौज इनकी पंदरा लोगों की चौकिदारी कर रहे हैं नरेंद्र मोदी और आपका पूरा का पूरा पैसा आपका खून आपका पसीना पूरा का पूरा पूरा उनके हवाले कर रहे हैं नोट बंदी की आप से कहा था काले धन के खिलाब लड़ाई होगी आपने लाइने देखी लाइन में कोई काले धन वाला चोर खड़ा था क्या आप सब खड़े थे धारावी की गरीब जंता कड़ी थी माताएं बेहने कड़ी थी अधानी जी लाइन में खड़े थे क्या अभानी जी लाइन में खड़े थे क्या विजे अमालिया ललत मोदी ये लोग खड़े थे क्या लाइन में ना काले धन के खिलाब लड़ाई हुई आपके जेब में से पैसा निकला नीरभ मोधी के बैंक अकाउंट में गया अदानी एमबानी के बैंक अकाउंट में गया और आप देखते रह गए आप किसी भी छोटे बिजनस वाले तो पूछो जिसको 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 पहर था उसको बदला ट्राइबल बिल उसको बदला है मगर जीएस्टी को आप नहीं बदल सकते है इंस्पेक्टर राज चलारक्का है है चोटा दुकंदार छोटा बिज्नेस वाला धिन भर जीएस्टी के फॉर्म बढ़े उसके यहां इंस्पेक्टर आते हैं, पुलिस वाले आते हैं, कहते हैं, भाईया, रिश्वत दो नहीं, तो काम नहीं करने देंगे पूरी देश में यहालत है और अभी शुरुआत हुई है, देखो ताली बजा रहा है अभी भाईया, मैं आपको बता रहा हूँ, अभी आपने कुछ नहीं देखा अभी तो शुरुआत हुई है, आप देखना छे महीने में यहां पे क्या होने वाला है आप देखना अगर ऐसी हालत चलती गई और दिववस्ता की ऐसी हालत चलती गई बेरोजगारी की ऐसी हालत चलती गई तो हिंदुस्तान में आग लगने जा रही है 15-20 लोगों का पूरा का पूरा फाइदा हो रहा है नरेंद्र मोधी का काम आपका ध्यान इधर से उधर ले जाने का है अमिच्छा नरेंद्र मोधी जी का काम और उनके जो मीडिया के मित्र हैं उनका काम हिंदुस्तान की जनता का ध्यान कभी उधर ले जाने का कभी उधर ले जाने का कभी उधर ले जाने का मगर मोदी जी आप बेरोजगारी से अर्थ विवस्ता के नश्ठ होने से गबबर सिंग नोट बंदी से दोड़ नहीं सकते कर लो जितना करना है जो करना आपने कर लो आप देखना यही जंता यही बेरोजगार युवा यही चोटे दुकानदार यही स्मॉल मीटियम बिजनेस वाले यही किसान आप से नियाए मांगेंगे और आप से नियाए चीनेंगे देखना आप समय आने वाला है मगर हिंदुस्तान का जो भविश्य और मैं दिल से इस बात को मानता हूँ यह जो बड़े बड़े अरब पती है यह हिंदुस्तान का भविश्य नहीं बना सकते है अगर हिंदुस्तान का भविश्य बनाना है या किसान बनाएगा या फिर जो इन शेहरों में बेरोजगार गरीब युवा है छोटा दुकानदार है स्मॉल मीडियम बिजनस वाला है यही बना सकते हैं और कोई नहीं बना सकता और अगर कोई भी सरकार अगर कोई भी सरकार हिंदुस्तान को आगे ले जाना चाहती है अगर कोई भी सरकार हिंदुस्तान की शक्ती को बढ़ाना चाहती है तो ये लोग हैं जिनके हाथ बंदे हुए हैं जिनके हाथ में नरेंद्र मोधी ने हतकड़ी बांध रखी है उस सरकार को ये हतकड़ी तोड़नी पड़ेगी और मेड इन धारवी बनाना पड़ेगा मेड इन धारवी के बल पे मेड इन इंडिया बनेगा और फिर चैना से जाके मुकाबला होगा और कोई रास्ता नहीं है लाकों करोर रुपे हर रोज ये 15-20 लोगों को देते हैं कोई फाइदा नहीं होता कोई फाइदा नहीं होता अगर यही पैसा हिंदुस्तान के किसानों को दारवी के युवाओं को बिजनेस चलाने के लिए दे दिया जाए फिर देखो क्या होता है यहां पे चमतकार हो जाएगा हिंदुस्तान में और यही काम कॉंग्रेस पार्टी करेगी और कोई नहीं कर सकता ट्राइ कर लिया देख लिया सतर साल में कुछ नहीं हुआ देख लिया क्या हुआ पूरा का पूरा सिस्टम नश्ट कर दिया कॉंग्रेस पार्टी समझती है लोगों को कैसे एक साथ लेकर देश चला जाता है जूटे वाइदे नहीं करते उल्टी सीदी बात नहीं करते हम मगर हम काम करना जानते हैं सच्चा ही है हमने कहा था चुनाओ से पहले कहा था मैनिफेस्टो में हमने लिखा हमने कहा देखिए अगर आप हिंदुस्तान के अर्भेवास्ता को जंप स्टार्ट करना चाहते हो नियाई योजना लाओ हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में डारेक्ट पैसा डालो जैसे कार्बरेटर में फ्यूल जाता है वैसे फ्यूल जाएगा पेट्रोल जाएगा धड़ाक से हिंदुस्तान के अर्भेवास्ता चालू हो जाएगी हमने मैनिफेस्टों में लिखा मगर नहीं बीजेपी सोचती है कि अगर अजवर्द व्यूल जालू करना है तो लाखों करोर रुपे हिंदुस्तान के अरब पतियों के जेब में डालने है गल्द है हो इनी सकता आप जितना पैसा हिनके जेब में डालना चाहती हो equivalो कुछ नहीं होगा अर्भेवस्ता को आप किसान के जेब में पैसा डालो मज़ूर के जेब में पैसा जालो छोते तुकांदार के जेब में पैसा डालो देखो क्या होता है दो मिनट में हिंदुस्तान की अर्देवस्ता चालू हो जाएगे लोग करीदना शुरू करेंगे सारे के सारे कार खाने शुरू हो जाएगे दारे वे ये में लेदर के प्लांट सब शुरू हो जाएगे मगर नहीं ये चोरी करना चाहते हैं यह पूरा पूरा पैसा, अंबानी, अदानी इन लोगों को जेब में डालना चाहते हैं और हिंदुस्तान समझ रहा है, देख रहा है, राफाइल में चोरी की, पूरा देश जानता है कि नरेंद्र मोधी ने अपने मित्र को मदद करने के लिए राफाइल में चोरी करवा है, और आप देखिये राजना सिंग जा रहे हैं फ्रांस, कभी आपने पहले देखा है, कभी पहले देखा है, कि डिफेंस मिनिस्टर फ्रांस जा रहा है, गिल्ट है ना, जानते हैं कि भईया इसमें चोरी की है, इसलिए दिखाना पढ़ रहा है, और एक और बात कहता हूँ इस देश को बाटने से इस देश का फाइदा नहीं होने वाला है ये देश आगे जब ही जाएगा जब सब लोग इस देश के एक साथ आगे जाएंगे और आपने देख लिया पिछले पांच साल आपने देख लिया जितना ही ये देश को बाढ़ते हैं उतना देश का नुकसान होता है जितना ही ये बेधेश को बाढ़ते हैं उतनी बेरोज़गारी बढ़ती है जितना ही देश को बाढ़ते हैं उतनी अर्दवेवस्ता ठप होती है तो ये देश को जोडने का काम करना है और जो गरीबों की जगा है जो गरीबों को इज़त मिलनी चाहिए जो छोटे दुकांदारों को छोटे बिजनस वालों को सपोर्ट मिलना चाहिए वो देना ही पड़ेगा उसके बिना देश नहीं चल सकता है सीदी सी बात है और यह काम कॉंग्रेस पार्टी करेगी आप यहां आए रात का समय है आप सब का मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ यहां पे हमारे सब कैंडिडेट्स हैं इनको आप जिताइए इनका समर्तन कीजिए और वर्षाजी जो हैं युवा हैं दिल का रिष्टा है आपके साथ इनको भी आप जिताइए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिद